दोस्तों, एक बार फिर Dr. Ram Manohar lohiya avadh university ayodhya Uttar Pradesh से एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, जिसमें बताया गया है कि बीटेक और एमबीए और फिर एमसीए जो भी स्टूडेंट है फर्स्ट सेकंड और फिर आपके थर्ड सेमेस्टर के, सेवन सेमेस्टर के, फिफ्थ सेमेस्टर के जो भी स्टूडेंट हैं, उन सभी स्टूडेंट का एग्जाम से जुड़ी ये नोटिफिकेशन है। जैसा कि एग्जाम आपके किस डेट से प्रारंभ होगी इसके बारे में आपको फुल डिटेल्स में नोटिफिकेशन के साथ दिखाऊंगा और बताऊंगा किस डेट को किस टाइम में आपके एग्जामिनेशन कराए जाएंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा जिससे नई वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए देख लेते हैं हम नोटिफिकेशन की तरफ।
दोस्तों जैसा कि
स्क्रीन पर देख रहे हैं मेंशन किया गया है Dr. Ram Manohar lohiya avadh university ayodhya Uttar Pradesh. यहाँ लिखा है अधिसूचना एतद द्वारा सभी संबंधित को सूचित किया जाता है कि विश्वविद्यालय में संचालित BTech first, third, fifth and seventh semester, साथ ही में एमबीए फर्स्ट थर्ड सेमेस्टर, फिर एमसीए के फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ और सेवन सेमेस्टर के जो बीपी ओल्ड कोर्सेज के जो एग्जामिनेशन 2023 की है वो कुलपति महोदय के अनुसार दिनांक 11 मार्च से प्रारंभ होने वाली हैं, जिसका पूरा डिटेल्स में यहाँ नीचे दिया हुआ है, विस्तृत जानकारी दिया हुआ है। जैसे कि आप देख लीजिए बीटेक स्टूडेंट के जो आपके एग्जामिनेशन हैं, आपके वो एग्जामिनेशन फर्स्ट सेमेस्टर के कितने बजे से कराए जाएंगे, सेकंड सेमेस्टर के कितने बजे से कराए जाएंगे और किस डेट से कराए जाएंगे, इसके बारे में यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ लिखा है डेट एंड डे, आपका सैटरडे है ग्यारह मार्च। ग्यारह मार्च में आपके मैथमेटिक्स ऑल ब्रांच के बीटेक फर्स्ट सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं उनका बताया जा रहा है कि 10 बजे से 1 बजे तक इनके एग्जामिनेशन चलेंगे। वहीं बीटेक फिफ्थ सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं उनका 2 बजे से 5 बजे तक एग्जामिनेशन चलेंगे। इंजीनियर मैनेजर इकोनॉमिक्स के, सिविल्स के जो भी हैं, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के, सी एस या I T के हैं, mechanic design second, M E industrial management जो भी आपके एग्जामिनेशन है, जो भी कोर्सेज के, वो आप देख लीजिएगा। फिर वहीं आपके 14 मार्च को एग्जामिनेशन है फिजिक्स, उसी के साथ में यहाँ देखिए अप्लाई डिज़ाइन के हैं और इसी प्रकार से एनालॉग कम्युनिकेशन के, इंजीनियरिंग सिविल्स के हैं, तो माइक्रो प्रोसेसर के आपके एग्जामिनेशन है। सेकंड जो फिफ्थ सेमेस्टर के बीटेक के हैं, 2 बजे से 5 बजे तक एग्जामिनेशन कराए जाएंगे। इसी प्रकार से इसी क्रम में आप आगे देखिएगा 20 मार्च को आपका मंडे है, मंडे को जो एग्जामिनेशन कराए जाएंगे वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। आप चाहें तो नोट कर लें, नहीं चाहते हैं अगर आप नोट करना तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नहीं चाहते हैं ऐसा करना तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से भी क्लिक करके आसानी से देख सकते हैं। फिर आपके 23 मार्च को कराया जाएगा, फिर आपके 25 मार्च को कराया जाएगा। इसी प्रकार से एग्जामिनेशन आपके कराए जाएंगे। अब तो मैं बचा बता चुका हूं आप सभी को बीटेक फर्स्ट और फिफ्थ सेमेस्टर का। अब बात कर लेते हैं थर्ड सेमेस्टर और सेवन सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन है उसके बारे में भी यहाँ हम डिस्कशन कर लेते हैं। जो बीटेक थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उन सभी का एग्जामिनेशन 13 मार्च से कराए जाएंगे। 13 मार्च से इनका भी दिया हुआ है, इनका भी 10 बजे से 1 बजे तक एग्जामिनेशन चलेगा थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए। और बीटेक सेवन सेमेस्टर के स्टूडेंट का जो भी हैं उनका दो बजे से पाँच बजे तक चलेगा। इसी क्रम में और स्क्रॉल करके नीचे आते हैं, एमबीए फर्स्ट सेमेस्टर की बात कर लेते हैं। एक्स स्टूडेंट और बैक पेपर के जो एग्जामिनेशन है वो दस बजे से एक बजे तक चलेगा। ये भी ग्यारह मार्च से स्टार्ट है एमबीए का। फिर एग्री बिजनेस का, finance and control, hospitality tourism management के जो भी एग्जामिनेशन, जो भी आपके कोर्स आपने सेलेक्ट किया है वो अपना स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं। ये ग्यारह मार्च से इनका एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा। MBA first semester main E X student back paper दो हज़ार तेईस। अब बात करते हैं एमबीए थर्ड सेमेस्टर की। इसमें भी सेम प्रोसेस है, दस बजे से एक बजे तक आपके एग्जामिनेशन होंगे और तेरह तेरह मार्च से इनका भी एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेम प्रोसेस है। और एमबीए का जो फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम है वैसे ही सेकंड सेमेस्टर का है। इसमें भी जो भी आपका कोर्स है वो आप देख लीजिएगा और जिस जिस दिन आपका एग्जामिनेशन है, एग्जामिनेशन की आप तैयारी करके आप अपना एग्जाम को अच्छे तरीके से दीजिएगा। अब बात करते हैं हमारा बीटेक सेवन सेमेस्टर का लास्ट का इकतीस मार्च की ये बात आती है। बैक पेपर ओल्ड कोर्सेज के जो बैक पेपर आपके बचे हुए हैं वो दस बजे से लेकर एक बजे से कराए जाएंगे और ये एग्जामिनेशन आपके इकतीस मार्च को कराया जाएगा बीटेक सेवन सेमेस्टर के E X back paper old courses के लिए। ये फ्राइडे को आपका एग्जाम होगा इकतीस मार्च। फिर यही एमसीए फर्स्ट और थर्ड एंड फिफ्थ सेमेस्टर का जो एग्जामिनेशन है वहाँ मेंशन किया गया है। ये देखिए आप स्क्रॉल करके धीरे धीरे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये भी ग्यारह मार्च से स्टार्ट है और ये ग्यारह मार्च से लेकर आपके चलेंगे टोटल इकतीस मार्च तक एग्जामिनेशन चलेंगे। तो दोस्तों अगर किसी भी प्रकार की आपको कन्फ्यूजन होता है, कोई भी कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं आसानी से। चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, ओके, ऑल the best, जय हिंद, जय भारत।